आज बात करेंगे एक अनुभूत आयुर्वेदिक औषधि की फॉर्मूलेशन की, जिसका नाम है अश्मरी हर योग। अश्मरी अश्मरी कहते हैं स्टोन्स को, किडनी स्टोन्स की इसमें हम बात करेंगे। हर, उनका कैसे समूल विनाश किया जा सकता है, तो अश्मरी हर योग। तो इस औषधि के बारे में सबसे अच्छी बात क्या है, यह औषधि अधिकतर जो मूत्रवह संस्थान है, जैसे यूरिनरी सिस्टम है, उसमें जितनी भी उत्पन्न पथरी हैं उनको दूर करने के लिए सबसे उत्तम योग है ये अश्मरी हर योग। और लगातार इसके प्रयोग से पथरी गलकर बाहर भी निकल जाती है और जो विकृतियां होती हैं हमारे यूरिनरी सिस्टम में वो भी ठीक हो जाती हैं। जैसे कई बार पेनफुल मिक्चुरेशन होता है, अर्थात दर्द होता है यूरिन पास करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। एंटी कैलकुलस प्रॉपर्टी है, आ, क्योंकि स्टोन्स को तो गलाता ही बहुत तेज़ी से, डाई डायूरेटिक है, जो यूरिन का फ्लो है उसको बढ़ाएगा। तो जिनका रुका हुआ बाथरूम है काफ़ी लंबे समय से, उनमें ये इस्तेमाल की जाती है अश्मरी हर योग। रीनल बेशक किडनी गुर्दे की पथरी हो या फिर यूरेथ्रा में अगर पथरी फंस गई हो, दूसरा यूरिनरी ब्लैडर में भी अगर पथरी हो, तो उन सभी को ये क्या करता है, बिल्कुल आ, उसका बिल्कुल चूरा बनाने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। पूरी तरह से उनको गला कर बाहर निकालता है कॉलिक पेन वगैरह में। अब इसकी एक महत्वपूर्ण बात और सुनिएगा, ये मूत्रवह संस्थान में तो उपयोग होता है, लेकिन ये एल्कली, इनका नेचर होता है क्षारीय। ये जितनी भी आयुर्वेदिक औषधि हैं उनमें से अधिकतर ऐसी औषधि जो जो चीज़ों को गलाती हैं वो क्षारीय होती हैं। तो जिनको बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन है, किसी किसी पेशेंट में ये अनुभव किया गया है कि जिनको बहुत ही क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, कब्ज है बहुत ज़्यादा, तो यह दवाई देने से भी उनकी कब्ज आ, मतलब कम हो जाती, ख़त्म हो जाती है, क्योंकि भेदन की शक्ति होती है क्षारीय गुण वाले पदार्थों में, पेट को साफ़ करता है और अवशिष्ट को ब्रेक करता है। जैसे अभी हम इसमें बात कर रहे थे, बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स पीने से फॉस्फेट वगैरह के, ऑक्सलेट के क्रिस्टल्स जमा हो जाते हैं, उन सबको ही तोड़ता है। तो ये सारे के सारे इसके कार्य हैं अश्मरी हर योग के। इसकी मात्रा कितनी लेनी है, तो तीन से छः ग्राम सुबह शाम जल के साथ ले सकते हैं और चिकित्सकीय परमा परमा परामर्श अनुसार इसको प्रयोग कर सकते हैं। इंडिकेशन से बात करें तो अश्मरी भेदन वाली औषधियाँ इसके अंदर, जैसे गोखरू कोई मूल है, जड़ है, ताल मखाना, एरंड मूल, कंटकारी, बृहती मूल, इन सभी में ये प्रॉपर्टी है कि वो शरीर में उपयुक्त जो टॉक्सिन्स हैं, जो अनुपयुक्त टॉक्सिन्स हैं, जहरीले तत्व हैं, उनको शरीर से बाहर निकालें। काफ़ी उत्तम योग है ये अश्मरी हर योग। स्टोन, रीनल स्टोन्स को जल्दी बाहर निकालता है।